Hello friends, I am Kamlesh Sharma and English trainer. और आज के इस वीडियो में हम clause, clause के types, what is clause, what are the types of clauses, यानी clause क्या हैं, उसे कैसे पहचानते हैं, उसके types क्या-क्या हैं, ये चीज़ें हम इतने सरल तरीके से, इतने आसान एग्जाम्पल से और इतने बेहद खूबसूरत तरीके से हम इन्हें सीखेंगे कि आप खुद ब खुद ये महसूस करने लगोगे वीडियो के एंड में कि वाकई में ये कितने सरल हैं। तो उस सरलता को जानने के लिए हम आगे बढ़ते हैं। पहला सेंटेंस क्या दिया हुआ है, राज प्लेज हॉकी। ये कोई सेंटेंस है, ये क्या है, कोई सेंटेंस है और यह हमें कोई इंफॉर्मेशन दे रहा है। कहने का मतलब क्या है, ये सेंटेंस, सेंटेंस क्या है, सेंटेंस एक इंफॉर्मेशन है। किसके रूप में, एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स के रूप में। तो एक सेंटेंस है जो हमें कोई सूचना दे रहा है। लिख रहा है कि राज प्लेज हॉकी, राज हॉकी खेलता है। फिर मैंने इसी सेंटेंस को थोड़ा और बड़ा करते हुए लिखा कि राज प्लेज हॉकी डेली। यहाँ पर मैं क्या लिख रहा हूँ, राज प्लेज हॉकी डेली, यानी कि राज प्लेज हॉकी, यानी राज हॉकी खेलता है कब, डेली, रोजाना। तो यहाँ राज के बारे में ही सूचना और दी जा रही है, यानी और इंफॉर्मेशन दी जा रही है। सेंटेंस क्या हो रहा है, बढ़ता जा रहा है। सेंटेंस क्या है, राज प्लेज हॉकी, मैंने आगे लिखा डेली। तो कहने का मतलब क्या हुआ यहाँ कि राज प्लेज हॉकी डेली, तो डेली हॉकी खेल रहा है, यानी अतिरिक्त सूचना मिल रही है उसके बारे में। फिर मैं अगला सेंटेंस लिखता हूं कि Raj plays hockey in the evening. यहां पर क्या कह रहा है कि राज प्लेज हॉकी कब खेलता है, इन द इवनिंग। तो कहने का मतलब यहां पर भी क्या है, यहां एक वर्ड है या एक से ज्यादा वर्ड है। ये वर्ड क्या कर रहा है, ये वर्ड यहां प्लेज हॉकी, हॉकी कब खेलता है, तो हॉकी खेलने के समय के बारे में बता रहा है, टाइम के बारे में बता रहा है, यानी कि क्रिया के बारे में बता रहा है कि क्रिया कब हो रही है, डेली के लिए हो रही है। एडवर्ब के रूप में ये प्रयोग हुआ है। किसके रूप में प्रयोग हुआ है यहाँ पर, ये एडवर्ब। यदि हम ग्रामेटिकल पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें, थोड़ा सा उसकी ओर भी चलें, तो यहाँ पर ये एडवर्ब है। और यहाँ पर बात करें तो ये एडवर्बियल फ्रेज हैं। क्या है ये, एडवर्बियल फ्रेज हैं। एडवर्बियल फ्रेज क्यों है, क्योंकि यहाँ थोड़ा ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स के रूप में है। यहाँ पर सिंगल वर्ड है, यहाँ ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैं। तो जब कोई शब्द अतिरिक्त सूचना देने के लिए सिंगल वर्ड है तो पार्ट्स ऑफ स्पीच का कोई पार्ट होगा, और यदि वो ग्रुप ऑफ वर्ड्स में है तो वो फिर फ्रेजेज के रूप में होगा। किसके रूप में होगा? एक फ्रेज के रूप में होगा, जिसमें क्या नहीं होता, सब्जेक्ट और वर्ब नहीं होती, जिसका कोई अपना मीनिंग तो होता है लेकिन कंप्लीट मीनिंग नहीं होता। इसको क्या नहीं कह सकते? इसको सेंटेंस नहीं कह सकते। सेंटेंस किसको कह सकते हैं? सेंटेंस इसको कह सकते हैं, सेंटेंस इसको कह सकते हैं। क्यों कह सकते हैं? क्योंकि इसमें सब्जेक्ट भी है और इसमें वर्ब भी है, सब्जेक्ट भी और वर्ब भी है। कहने का मतलब सब्जेक्ट और प्रेडिकेट हैं। और सेंटेंस होने के लिए सेकंड शर्त क्या है, सेकंड कंडीशन क्या है? सेकंड कंडीशन यह है कि यह कंप्लीट सेंस देता है। Group of words which has a subject and predicate that gives complete sense, जो कंप्लीट सेंस देता है। तो यहाँ पर ये सेंटेंस है, ये सेंटेंस है, ये भी सेंटेंस है, लेकिन यहाँ सूचना हमें जो इंफॉर्मेशन दी जा रही है वो बढ़ती जा रही है। तो जैसे जैसे हम सूचनाएं इंफॉर्मेशन सेंटेंस के साथ में जोड़ते जाते हैं तो हमारे सेंटेंस बढ़ते चले जाते हैं, एक्सटेंडेड होते चले जाते हैं। और जब सेंटेंस एक्सटेंडेड होते चले जाते हैं तो ऐसी स्थिति में और बातें जुड़ती चली जाती हैं। जरा आगे बढ़ें कि Raj plays hockey in the school ground. Raj hockey खेलता है कहाँ? स्कूल ग्राउंड में। तो यहाँ पर भी क्या है, ये एडवर्बियल फ्रेज है। यहाँ पर भी क्या है, एडवर्बियल फ्रेज है। यानी यहाँ पर भी हॉकी खेलने के बारे में बता रहा है कि कहाँ खेलता है। जब क्या क्यों, जब क्या क्यों, कैसे और कब, जब क्या क्यों, कैसे और कब का जवाब हमें मिले तो वो जवाब जो मिल रहा है वो एडवर्बियल फ्रेज होगा या फिर एडवर्ब होगा। और ख़ास बात तो यह है कि कोई भी सेंटेंस मैनली यानी ख़ास तौर से अगर देखें तो एडवर्ब की या एडवर्बियल फ्रेजेस की वजह से वो सेंटेंस एक्सटेंडेड होता चला जाता है, बढ़ता चला जाता है। हालांकि एडवर्ब जो फ्रेज हैं ये अकेला ही सेंटेंस को एलोबरेट एंड अकेला ही सेंटेंस को एक्सटेंडेड करने में सहयोग नहीं करता। नाउन फ्रेज भी है, एडजेक्टिव फ्रेज भी है, वो भी अपना रोल प्ले करते हैं, लेकिन यहाँ हम उन चीज़ों तक पहुँचने के लिए इसको हम समझ रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। Raj plays hockey in the school ground. फिर आगे इसमें सेंटेंस में क्या लिखा हुआ है, which is 2 kilometres away from his home. यहाँ ये ऊपर के सेंटेंस है और ये भी सेंटेंस है, ये भी सेंटेंस और ये भी सेंटेंस, लेकिन इसी के बारे में पहले ये छोटा सेंटेंस था, फिर इसको हमने एडवर्ब फ्रेज लगाकर इसको और बड़ा किया और फिर हमने इसी में एक दूसरा सेंटेंस और जोड़कर इसे और बड़ा कर दिया। क्या हम इसे यहाँ से यहाँ तक, क्या हम इसे सेंटेंस कह सकते हैं? अब जी नहीं। अब इसे हम सेंटेंस नहीं कहेंगे। क्या इसको हम सेंटेंस कह सकते हैं? इसे भी नहीं कहेंगे, इसे भी सेंटेंस नहीं कहेंगे, इसे भी सेंटेंस नहीं कहेंगे। किस कंडीशन में नहीं कहेंगे? जब किसी सेंटेंस का कोई पार्ट है, जब एक से अधिक सेंटेंस किसी एक सेंटेंस में आ रहे हैं, यानी एक से अधिक सब्जेक्ट और वर्ब किसी एक सेंटेंस में आ रहा है, दोनों, दोनों पार्ट एंड दोनों सेंटेंस मिलाकर एक सेंटेंस का रूप तो बन रहे हैं, लेकिन इनको सेपरेट सेपरेट सेंटेंस हम नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते? जरा पीछे हमने क्या देखा था कि Raj plays hockey, Raj plays hockey ये हमारा मेन सेंटेंस है। राज प्लेज हॉकी हमारा क्या है? ये मेन सेंटेंस है, और मेन सेंटेंस के बारे में ही ये सारी क्या है? एडिशनल इंफॉर्मेशन है। और जब एडिशनल इंफॉर्मेशन है तो ये भी क्या है इसके लिए? एडिशनल इंफॉर्मेशन है। तो फिर इस एडिशनल इंफॉर्मेशन में फ़र्क क्या है? इसमें फ़र्क ये है कि यहाँ ये एडवर्ब है जो सिंगल वर्ड के रूप में है, या ये एडवर्बियल फ्रेज हैं जो मोर देन वन वर्ड के रूप में है। यहाँ भी मोर देन वन वर्ड के रूप में है, लेकिन यहाँ एक सेंटेंस के कुछ रूप में है। सेंटेंस के कुछ रूप में होने का मतलब क्या है? यहाँ पर, यहाँ पर इसका सब्जेक्ट है, इसका वर्ब है, इसका सब्जेक्ट है और इसका वर्ब है। अब यहाँ आप कंफ्यूज ना हो, यहाँ आप कंफ्यूज ना हो। क्यों नहीं कंफ्यूज हो? कि आप कहोगे साहब विच, विच तो ये सब्जेक्ट कैसे हुआ, ये तो डब्ल्यू एच वर्ड है। तो थोड़ा सा हम गहराई में चले और प्रोनाउन की बात करें तो ये रिलेटिव प्रोनाउन है। क्या है? रिलेटिव प्रोनाउन है। और रिलेटिव प्रोनाउन क्या होते हैं? कंजक्शन वर्ड का काम करते हैं और सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग इन्हें किया जाता है। तो which is 2 kilometres from his home, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब किसी सेंटेंस में सिंगल सब्जेक्ट और सिंगल वर्ब दी हुई है, यानी सब्जेक्ट और प्रेडिकेट है और उसके साथ में कोई दूसरा सेंटेंस नहीं जुड़ा हुआ है, तो वो सिंगल सेंटेंस अपने आप में सेंटेंस कहलाता है। लेकिन जैसे ही उसके साथ में कोई कंजक्शन वर्ड के साथ कोई दूसरा वर्ड, सब, दूसरा सेंटेंस जुड़ जाता है, तो ऐसी कंडीशन में दोनों सेंटेंस मिलाकर एक सेंटेंस तो होते हैं, लेकिन उन्हें टुकड़ों के रूप में अलग-अलग सेंटेंस हम नहीं कहते हैं। ऐसी स्थिति में यहाँ हमारे सामने ये एक क्लोज है, क्या है? ये एक क्लोज है, और यहाँ पर ये भी क्या है? ये भी एक क्लोज है। दोनों क्या है हमारे सामने? क्लोज हैं, क्योंकि क्लोज कभी अकेला नहीं आता।
clause कभी अकेला नहीं होता है। तो यहाँ clause और यहाँ पर भी clause. अब हमारे पास देखो पीछे हम चले तो हमारे पास क्या है, मेन क्लो-, मेन सेंटेंस ये है और इसी के बारे में ये एडिशनल इंफॉर्मेशन है। तो इन दोनों में कोई ना कोई तो मेन clause होगा, यानी कोई ना कोई तो मेन होगा। तो कोई ना कोई मेन कौन है यहाँ पर? Raj plays hockey in the school ground. तो इन द स्कूल ग्राउंड ये अपने आप में क्या है? ये मेन है, यानी कौन सा clause है ये? ये मेन clause है। तो इसको हम नाम दे सकते हैं मेन clause. जब ये मेन clause है तो फिर ये क्या है? ये सबऑर्डिनेट clause है। कौन सा है? ये सबऑर्डिनेट clause है। कौन सा clause है? सबऑर्डिनेट clause है। सबऑर्डिनेट clause क्यों है और ये मेन clause क्यों है, जरा इसको स्पष्ट करते हैं। मेन clause, मेन clause ये इसलिए है क्योंकि ये अपना मीनिंग कंप्लीट देता है। किसी दूसरे clause पर अपने मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए ये डिपेंडेंट नहीं होता है। जब डिपेंडेंट होने की बात करते हैं तो ये कौन सा सेंटेंस, इसका दूसरा नाम क्या है? इसका दूसरा नाम है इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट clause. सेकंड नाम क्या है इसका? इंडिपेंडेंट clause. और जब ये इंडिपेंडेंट clause है तो ये कौन सा clause हो गया फिर? ये अपने अर्थ को ग्रहण करने के लिए इस clause पर डिपेंड करता है। तो यहां पर ये कौन सा हो गया? ये डिपेंडेंट clause हो गया। कौन सा हो गया? डिपेंडेंट clause हो गया। तो इसको कहेंगे हम डिपेंडेंट clause. तो सेंटेंस में एक से अधिक यदि clause दिए हुए हैं तो ऐसी स्थिति में वो सारे clause हैं, लेकिन उनमें एक मेन clause होता है और बाकी के एक clause हैं तो एक, और एक से ज़्यादा हैं तो वो ज़्यादा, वो उसके सबऑर्डिनेट clause कहलाते हैं। तो आगे बढ़े, अगले सेंटेंस में देखते हैं रमेश इज पुअर। यहाँ पर रमेश इज पुअर और बट ही इज ऑनेस्ट, दो clause हैं यहाँ पर, ये भी clause है और ये भी clause हैं, दोनों clause हैं और दोनों clause में मेन clause कौन सा हुआ? ये मेन clause हो गया। तो सबऑर्डिनेट clause कौन सा हुआ? ये हुआ। लेकिन यहां मैं सबऑर्डिनेट नहीं लिखूंगा, क्यों? वजह यह है कि यहां मैं लिखूंगा कोऑर्डिनेट clause. कौन सा clause लिखूंगा? कोऑर्डिनेट clause लिखूंगा। कोऑर्डिनेट clause क्यों लिखूंगा? क्योंकि मैंने यहां एक आइडेंटिफाई किया है और मेरे यहां पहचान शब्द है बट। क्या शब्द है? बट। अब जरा पीछे आए वापस से, हम पढ़ रहे हैं clause और clause को आइडेंटिफाई करते हुए हम यहां तक पहुंचे और यहां पहुंचने पर हमें पता चला कि किसी सेंटेंस में एक से अधिक यदि छोटे-छोटे सेंटेंस दिए हुए हैं और उनको किसी वर्ड से जोड़ा हुआ है और उस वर्ड को हम कहते हैं कंजक्शन। और जो कंजक्शन शब्द से जब जो जुड़े होते हैं तो वो clause की स्थिति में आ जाते हैं और दोनों ही सेंटेंस clause कहलाते हैं। उनमें कोई एक मेन clause होता है, दूसरा सबऑर्डिनेट या फिर कोऑर्डिनेट clause कहते हैं। अब जब कोऑर्डिनेट सबऑर्डिनेट की बात आती है तो मैं आपको पहले बता दूं कि कंजक्शंस दो प्रकार के होते हैं, कोऑर्डिनेट कंजक्शन और सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन। कोऑर्डिनेटिंग और सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस। तो यहाँ इसमें ये सबऑर्डिनेट कंजक्शन है तो इसमें क्या है, कोऑर्डिनेट कंजक्शन है। तो कंजक्शन वर्ड की पहचान के अनुसार हम उस clause को पहचानते हैं। तो उस clause को आइडेंटिफाई करना या उसको पहचानने का सरलतम तरीका यह है कि जिस किसी भी clause के ठीक आगे कोई कंजक्शन वर्ड लगा हुआ है तो उस कंजक्शन वर्ड की कैटेगरी कौन सी है, कोऑर्डिनेट की है या फिर सबऑर्डिनेट की है, उसके अकॉर्डिंग वो सेंटेंस यानी वो clause, not sentence, वो clause या तो कोऑर्डिनेट होगा या फिर सबऑर्डिनेट clause होगा। इस प्रकार से हम पहचान करेंगे। Clauses खास तौर से तीन प्रकार के होते हैं। मेन clause, मेन clause को इंडिपेंडेंट clause भी कहते हैं, इंडिपेंडेंट clause भी कहते हैं। कोऑर्डिनेट clause जो डिपेंडेंट clause भी कहलाता है, और सबऑर्डिनेट clause जो डिपेंडेंट clause भी कहलाता है। इन दोनों का नाम डिपेंडेंट clause भी है, डिपेंडेंट clause भी है। Main clause, coordinate clause, subordinate clause. Subordinate clause तीन प्रकार के होते हैं। noun clause, noun clause से जुड़ जुड़ के बनते हैं। adjective clause जो adjective clause से बनकर बनते हैं। adverb clause. एग्जामिनेशन की दृष्टि से कोऑर्डिनेट clause को बहुत कम पढ़ते हैं, हालांकि कोऑर्डिनेट clause के बारे में क्वेश्चन कम पूछे जाते हैं, ज़्यादातर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सबऑर्डिनेट clause से पूछे जाते हैं। सबऑर्डिनेट clause में noun clause को आइडेंटिफाई करने के लिए पूछ ले, adjective clause के बारे में पूछ ले या फिर adverb clause के बारे में पूछ ले। तो यहाँ बात करते हैं हम clause की। जैसे बात कर रहे हैं एग्जाम्पल के तौर पर, he is poor but he is honest. अब यहाँ पर बात आती है पहचान करने की कि हम कैसे पहचान पाएंगे कि कौन सा clause है। तो यहाँ पर बट क्या है, कोऑर्डिनेट कंजक्शन है, clause नहीं कोऑर्डिनेट कंजक्शन है। क्या है ये, कोऑर्डिनेट कंजक्शन है। जब कोऑर्डिनेट कंजक्शन से जुड़ा हुआ है तो फिर क्या हो गया, कोऑर्डिनेट clause हो गया। क्या हो गया, कोऑर्डिनेट clause हो गया। तो कोऑर्डिनेट clause है तो ये क्या हो गया, इसका मेन clause हो गया। अगले सेंटेंस में देखें, we know that, that से जुड़ा हुआ है तो दैट क्या है, सबऑर्डिनेट, क्या है, सबऑर्डिनेट कंजक्शन है।
जब ये सबऑर्डिनेट कंजक्शन है तो सेंटेंस कैसा हो गया? सबऑर्डिनेट clause हो गया। सॉरी, सेंटेंस या clause कैसा हो गया? सबऑर्डिनेट clause हो गया। कैसा हो गया? सबऑर्डिनेट clause हो गया। इसमें देखिए आप अगले सेंटेंस में he plays hockey in the school ground और which is 2 kilometres from here. तो यहाँ पर which is 2 kilometres from here, which क्या है? सबऑर्डिनेट कंजक्शन है, और सबऑर्डिनेट कंजक्शन है तो ये सबऑर्डिनेट क्या हो गया? clause हो गया। तो यहाँ हम बात कर रहे हैं मेन clause जो कि इंडिपेंडेंट clause भी कहलाता है, कोऑर्डिनेट clause जो डिपेंडेंट clause भी कहलाता है, और सबऑर्डिनेट clause जो डिपेंडेंट clause भी कहलाता है। सबऑर्डिनेट clause तीन प्रकार का है, noun clause, adjective clause और adverb clause. एग्जामिनेशन की दृष्टि से सबऑर्डिनेट clause ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, कोऑर्डिनेट clause को कम पूछते हैं। अब इनकी पहचान करने के लिए हमें जानकारी होनी चाहिए कंजक्शन वर्ड्स की। तो आइए हम कंजक्शन वर्ड के बारे में पढ़ते हैं। और कंजक्शन वर्ड दो प्रकार के हैं, और पहला है कोऑर्डिनेट कंजक्शन और दूसरा है सबऑर्डिनेट कंजक्शंस। तो पहले हम पढ़ते हैं कोऑर्डिनेट कंजक्शंस। कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस देखें, एंड, बोथ और एंड, बट, यट और, आइदर और, neither nor, therefore, so, however, nevertheless, as well as, not only but also, E T C. एक छोटी सी लिस्ट है, वैसे बहुत सारे होते हैं, सारे मैंने नहीं लिखे हैं। एंड और, बोथ और एंड दोनों, ये और वो, बट किंतु, यट फिर भी, और अथवा, आइदर और या तो ये, ये दोनों में से एक, नाइदर और दोनों में से कोई नहीं, देयरफॉर इसलिए, सो इसलिए, हाउएवर हालांकि, नेवरदलेस फिर भी, एज वेल एज साथ ही साथ, नॉट ओनली बट आल्सो ये नहीं बल्कि ये भी, आदि। ये कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस हैं और जहाँ किसी clause से पहले जब ये लगे होते हैं तो कोऑर्डिनेट कंजक्शन कहलाएगा। तो कोऑर्डिनेट कंजक्शन कहलाने के लिए देखिए इसमें दोनों clause से पहले कोऑर्डिनेट कंजक्शन लगा हुआ है, कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन लगा हुआ है फॉर और सो, सो और फॉर लगा हुआ है। तो यहाँ पर कोऑर्डिनेटिंग, कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन होने की वजह से कोऑर्डिनेट clause हैं। ये भी क्या है? कोऑर्डिनेट clause हैं। तो ये कौन से हैं? ये मेन clause हैं। क्यों? क्योंकि ये अपना अर्थ पूरा देते हैं, यानी ये अपने अर्थ के लिए किसी दूसरे सेंटेंस पर यानी दूसरे clause पर निर्भर नहीं होते हैं, बल्कि दूसरा clause इन पे अपना अर्थ पूरा करने के लिए इन पर निर्भर रहता है। जैसे हम देखें, he felt वो असफल हो गया। So he was sad, so he was sad, इसलिए वह है दुखी था। तो इसलिए वह दुखी था, अपने आप में पूरा मीनिंग नहीं देता है, और जब पूरा मीनिंग नहीं देता है तो अपने आप किससे जुड़ा हुआ है ये? सो कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन से जुड़ा हुआ है। तो सेंटेंस कैसा हो गया, सॉरी क्लोज कैसा हो गया, कोऑर्डिनेटिंग क्लोज हो गया। तो किसी सेंटेंस में अगर एक से ज़्यादा सेंटेंस दिखाई देते हैं तो सेंटेंस नहीं होते हैं, वो कोऑर्डिनेटिंग या सबऑर्डिनेटिंग क्लोज और मेन क्लोज के रूप में क्लोजेज होते हैं। अब हम आगे देखते हैं सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस। अब देखें सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस जो सबऑर्डिनेटिंग क्लोज बनाते हैं, that, if, who, whose, which, when, where, wherever, because, as, as though, although, as if, even if, unless, until, till, since, before, after, etc. कहने का मतलब ये यदि कंजक्शन वर्ड यदि किसी क्लोज से पहले लगे हुए हैं तो ये पहचान किसकी करवाएंगे, यानी सबऑर्डिनेटिंग क्लोज की ये पहचान कराएंगे। तो सबऑर्डिनेट क्लोज की पहचान कराने के लिए शब्द हैं। और इसके एग्जाम्पल के तौर पे हम देखें, the patient had died, before का प्रयोग किया हुआ है यहाँ पर, द डॉक्टर केम, डॉक्टर के आने से पहले पेशेंट मर गया था, मतलब यहाँ पर बिफोर लगा हुआ है तो क्या हो गया, ये सबऑर्डिनेटिंग क्लोज हो गया। यहाँ पर देखिए एज, एज का प्रयोग किया हुआ है, as I open the gate of the cage, तो ये भी क्या है, सबऑर्डिनेट क्लोज है। तो ये दोनों कौन से हो गए, मेन क्लोज हो गए। दोनों क्या हो गए, मेन क्लोज हो गए। कैसे पहचाना, बिफोर और ऐसे पहचाना। तो सेंटेंस है पूरा, लेकिन सेंटेंस एक से अधिक सब्जेक्ट और प्रेडिकेट से जुड़ा हुआ है, तो इसका मतलब है कि ये दोनों मिलाकर एक सेंटेंस तो हैं, लेकिन सेंटेंस के रूप में ये दोनों क्या हैं, अलग-अलग क्लॉजेज हैं। एक मेन क्लॉज है तो दूसरा सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन से जुड़ा होने के कारण सबऑर्डिनेट क्लॉज हैं। अब हम इनको वन बाय वन करके पढ़ते हैं। सबसे पहले सबऑर्डिनेट क्लॉज में noun clause को हम लेते हैं। noun clause का मतलब है कि किसी सेंटेंस का वह भाग या वह टुकड़ा जो नाउन की तरह एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स में तो प्रयोग हुआ है, लेकिन नाउन की तरह वो प्रयोग किया जाता है। किसी नाउन की तरह प्रयोग किया जाए, नाउन की तरह काम करे, चाहे तो वो सब्जेक्ट के रूप में, चाहे वो ऑब्जेक्ट के रूप में। noun clause सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट दो ही स्थानों पर एक खास तौर से प्रयोग किए जाते हैं। तो देखिए sentence, he asked me, he asked me what my name, what my name was. तो he asked me what my name was, and उसने मुझसे पूछा कि मेरा नाम क्या था। उसने मुझसे पूछा कि मेरा नाम क्या था, तो यह व्हाट माय नेम वॉज यहाँ ऑब्जेक्ट के रूप में इसका प्रयोग किया गया है। तो यहाँ पर ये क्या है, noun clause है। क्या है, noun clause है, नाउन के रूप में यह प्रयोग हुआ है।
जबकि clause कैसा ही है? सबऑर्डिनेट clause है। इधर ये कौन सा clause है? ये मेन clause है। ये आइडेंटिफिकेशन होना जरूरी है। We know that the earth is round, the earth is round verb का क्या है ये? ऑब्जेक्ट है। तो ऑब्जेक्ट है तो क्या है ये? noun clause के रूप में काम कर रहा है ये। वी नो, हम क्या जानते हैं ये कि पृथ्वी क्या है? गोल है। तो हम क्या जानते हैं? उसने क्या पूछा? ये कि व्हाट माय नेम वॉज, कि मेरा नाम क्या था। यहाँ पर देखिए, how the thief got in, how the thief got in, यहाँ तक ये सब्जेक्ट हैं, यहाँ तक क्या है ये सब्जेक्ट है। उसके बाद यहाँ पर वर्ब है, तो वर्ब से पहले लगा हुआ है, तो इसका मतलब ये सब्जेक्ट के रूप में noun clause as a subject यहाँ पर प्रयोग हुआ है। यहाँ पर क्या है? Noun clause as an object के रूप में प्रयोग हुआ है। तो यहाँ पर noun clause as a subject है, किसी वर्ब से पहले प्रयोग हुआ है तो यहाँ सब्जेक्ट के रूप में है। तो यहाँ पर क्या है ये noun clause क्या है? Noun clause as a subject, इसको हम यूं भी कह सकते हैं एज सब्जेक्ट। तो एज सब्जेक्ट के रूप में ये प्रयोग हुआ है। तो यहाँ पर ये क्या है? Is the mystery, is the mystery. तो the how the thief got in is the mystery, mystery. तो ये मिस्ट्री क्या है कि वो कैसे, चोर कैसे अंदर प्रवेश करा। आई फॉरगॉट, आई फॉरगॉट और who gave me this bag, मैं भूल गया। अब भूल गया क्या कि who gave me this bag. तो यहाँ पर क्या है, ये ऑब्जेक्ट के रूप में प्रयोग हुआ है, तो ये भी क्या है अपने आप में noun clause है, ये भी क्या है noun clause है। तो ध्यान रखें, noun clause सेंटेंस में दो ही जगह प्रयोग होगा, या तो सब्जेक्ट की जगह या फिर ऑब्जेक्ट की जगह, ऑब्जेक्ट के रूप में या फिर सब्जेक्ट के रूप में, दो जगह इसका प्रयोग होना है। और इससे पहले कोई ना कोई सबऑर्डिनेट कंजक्शन लगा हुआ होगा। तो इस प्रकार से noun clause को हम पहचानते हैं। अब देखते हैं adjective clause. सेकंड नंबर पे आता है adjective clause. और adjective clause की बात करते हैं तो adjective clause का मतलब है कि सेंटेंस का वो पार्ट, मतलब clause का वो पार्ट जो किसी शब्द विशेष की, यानी पार्ट्स ऑफ स्पीच के किसी शब्द विशेष की क्या करें, विशेषता बताएं। और वो शब्द विशेष क्या होगा, या तो वो नाउन होगा या फिर प्रोनाउन होगा। तो नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताने वाला एडजेक्टिव जो फ्रेज हैं वो adjective clause के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए, he is Mohan, he is Mohan है, हुज फादर, किसका फादर है, मोहन का फादर। तो whose father is a doctor. तो हुज फादर, यहाँ पर whose father is a doctor, जिसके पिता एक डॉक्टर हैं, किसके पिता, मोहन के। और मोहन यदि हम पार्ट्स ऑफ स्पीच के हिसाब से चले तो यहाँ सेंटेंस का क्या है, ऑब्जेक्ट है, पहली बात। दूसरी बात क्या है, एक नाउन वर्ड है। दूसरी बात क्या है, नाउन वर्ड है। और नाउन वर्ड की विशेषता बताने वाला शब्द ही क्या है, एडजेक्टिव हैं और एडजेक्टिव हैं और वो यदि सिंगल वर्ड न होकर एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स के रूप में होता है तो वो एडजेक्टिव फ्रेज के रूप में, adjective clause के रूप में प्रयोग किया होता है। यदि उसमें वर्ब और सब्जेक्ट दिया हुआ है तो वर्ब और सब्जेक्ट दिया हुआ है तो ये adjective clause है, और अगर वर्ब और सब्जेक्ट नहीं होता तो एडजेक्टिव फ्रेज के रूप में ये प्रयोग होता। तो यहाँ पर क्या है, ये adjective clause है। क्या है ये? adjective clause है। तो ये adjective clause है तो इसका ये क्या हो गया, मेन clause. यहाँ देखें, I bought a house which is very costly. तो यहाँ पर भी क्या है, a house, I bought a house. तो किसकी विशेषता बता रहा है ये? हाउस की बता रहा है। हाउस क्या है? नाउन है। नाउन की विशेषता बताने वाला adjective clause है। इस प्रकार से हमने इसको पहचाना है। तो यहाँ पर क्या हो गया, ये मेन clause हो गया। आगे देखिए, दिस इज द प्लेस. ये प्लेस की विशेषता बताने के लिए क्या है, वेयर आई वॉज बॉर्न, जहाँ मैं जन्मा था या जहाँ मेरा जन्म हुआ था। तो वेयर किसकी विशेषता बता रहा है, किसी स्थान विशेष की। स्थान क्या है ये, ये प्लेस, नेम ऑफ प्लेस है। ये क्या है, नेम ऑफ प्लेस है। तो नेम ऑफ प्लेस क्या है, अपने आप में नाउन है। तो नाउन है तो ये यहाँ पर इसकी विशेषता बता रहा है, तो ये भी क्या हो गया, adjective clause हो गया। ये भी क्या हो गया, adjective clause हो गया। और थर्ड पार्ट पे आता है हमारे पास adverb clause. adverb clause जो किसी वर्ब की विशेषता को बताएं, किसी वर्ब की एडिशनल जानकारी दे, वर्ब के बारे में बताएं, वह adverb clause होता है। सिंगल वर्ड है तो एडवर्ब कहलाएगा। एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैं जिसमें सब्जेक्ट और प्रेडिकेट नहीं है तो एडवर्ब फ्रेज होगा वो। और यदि सब्जेक्ट और प्रेडिकेट दिया हुआ है, एक ग्रुप ऑफ वर्ड है, it makes some sense but not complete sense, तो ऐसी स्थिति में उसे adverb clause कहेंगे। तो देखिए जरा, व्हेन इट इज विंटर, जब विंटर होती है, वी फील कोल्ड, हम कोल्ड यानी हम ठंड महसूस करते हैं। तो हम ठंड महसूस कब करते हैं, जब सर्दी होती है। जब सर्दी होती है तो हम सर्दी महसूस करते हैं। कब कोल्ड महसूस करते हैं, कब, जब सर्दी होती है। तो ध्यान रहे, adverb clause की पहचान के लिए क्या, क्यों, कब और कैसे का यदि हमें कोई जवाब मिल रहा है तो वो क्या है, उसका adverb clause है। तो यहाँ पर ये क्या है, एडवर्ब, adverb clause है और ये इसका मेन clause है। यहाँ पर देखो, she talked on the mobile as she drove the car. जब वो कार ड्रोव कर रही थी तो उसमें क्या कर रही थी, वो मोबाइल पर बात करती हुई थी, एंड मोबाइल पर उसने बात कर रही थी। तो बात कर रही थी, यहाँ पर क्या है, ये भी है एडवर्बियल क्लोज। तो एडवर्बियल क्लोज किस लिए कह रहा है ये, क्योंकि बात मोबाइल पे बात करते हुए वो क्या कर रही थी, गाड़ी चला रही थी। तो यहाँ पर इसका क्या हो गया, ये मेन क्लोज हो गया।
और यहाँ पर देखो तो patient had died before the doctor came, तो before the doctor came, doctor के आने से पहले, तो पेशेंट कब मरा? डॉक्टर के आने से पहले। कब का जवाब मिल रहा है? तो यहाँ पर ये क्या हो गया? एडवर्बियल clause हो गया। और जब ये एडवर्बियल clause है तो ये मेन clause है। तो आज के इस वीडियो में हमने clause कैसे होता है, सेंटेंस को इलेबोरेट करने पर क्लोजेज और फ्रेजेज की हमें आवश्यकता होती है, और साथ ही इनको पहचानने वाले शब्द जो कंजक्शन के रूप में clause के आगे जुड़े होते हैं और वही उस clause की आइडेंटिफाई करवाते हैं, जो दो प्रकार के होते हैं, कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन और subordinate conjunction. Noun clause, adjective clause और adverb clause. Noun clause जो नाउन के रूप में काम करता है, adjective clause जो किसी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताता है, और adverb clause जो किसी वर्ब की विशेषता बताने का कार्य करता है। अगले वीडियो में हम इनको clause, सेंटेंस और फ्रेज, इनको डिफरेंस करने वाले बातें हम जानेंगे। और आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया है। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।